हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में बात करेंगे जो कि हमने हिंदी पेडागोजी स्टार्ट कर दी थी, जो कि आपका बिल्कुल मैंने एनसीईआरटी बेस पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स निकाल के लाया हूं चैप्टर वाइज, वही मैं आपको करवा रहा था, जिसमें मैंने आपको पहला चैप्टर जो कि भाषा अधिगम एवं अर्जन जो होता है वो मैंने आपको करवा दिया था। अगर आपने वीडियोस देखी होंगी तो आपको पता होगा, नहीं देखी है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक दे रखा है, या फिर चैनल में अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है, आप वहां जाकर उस वीडियो को देख सकते हो। ओके, तो आज हम बात करेंगे उसके आगे वाले चैप्टर सेकंड की। तो इस वीडियो को आप एंड तक देखते रहेगा, आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। चलिए शुरू करते हैं। तो आज का इसका यानी कि जो आपका शिक्षा शास्त्र था हिंदी पेडागोजी का, उसमें आपका पहला चैप्टर जो कि था भाषा अधिगम एवं अर्जन, वो हमने कर दिया। दूसरा आज हम चैप्टर करेंगे जो कि आपका भाषा शिक्षण के सिद्धांत। ध्यान रखिएगा, एक विधि, भाषा शिक्षण की जो विधियां होती है वो अलग है। आज हम बात करेंगे भाषा शिक्षण के सिद्धांत। तो ये पूरा का पूरा जो आपका कंटेंट दिया गया है, विषय सूची दी गई है जो आपके सी टेट के सिलेबस के अनुसार है। ओके, तो चलिए आज का अपना सेकंड चैप्टर स्टार्ट करते हैं। तो टॉपिक लिख लीजिए, भाषा शिक्षण के सिद्धांत चैप्टर टू। ओके, अब ये भाषा शिक्षण होता क्या है पहले तो आपको ये समझना होगा, तभी आप समझ पाओगे कि भाषा शिक्षण के सिद्धांत कितने होते हैं। ओके, तो शाब्दिक सरल शब्द में बात करी जाए तो शिक्षण सामग्री का उपयोग या सदुपयोग करने के लिए कुछ शिक्षण सूत्र, सिद्धांत आदि। ध्यान रखिएगा, शिक्षण सूत्र भी बने हुए हैं और शिक्षण सिद्धांत। शिक्षण सिद्धांत के अंदर ही सूत्र होते हैं। दोनों चीज मैं आपको क्लियर करता हुआ जाऊंगा आज की वीडियो में। ओके, तो आज के वीडियो का आप टाइटल जो है भाषा शिक्षण के सिद्धांत भी है और सूत्र भी है। मान सकते हो कि भाषा शिक्षण के सूत्र और सिद्धांत दोनों हम आज इसमें पढ़ेंगे। ओके, का आदि का पालन करता है। यह सूत्र या फिर सिद्धांत उसके शिक्षण की खाद होती है। इसके बल पर वह अपने शिक्षण को समृद्ध बनाता है। कहने का तात्पर्य ये है कि जो भी आपके टीचर्स आपकी क्लासेस में आते हैं, वो जो अपने साथ शिक्षण सामग्री को लेकर आते हैं, उसका उपयोग या फिर उसका सदुपयोग कैसे किया जाए, वो शिक्षण सूत्र और शिक्षण सिद्धांत जो होते हैं उसी के आधार पर होते हैं, उसी के पालन के अनुसार होते हैं। उसका जितना वो अच्छा पालन करेंगे उसी को क्या कर पाएंगे, वो एक तरीके से खाद के तरह इस्तेमाल कर पाएंगे। जैसे कि पेड़ पौधों को जरूरत होती है टाइम टाइम पर, तो हम उसमें क्या देते हैं, फर्टिलाइजर यानी कि खाद देते हैं, ताकि पेड़ पौधे की वृद्धि कैसे हो सके, अच्छी हो सके। तो उसी प्रकार से हम बच्चों को इस जो शिक्षण सूत्र और सिद्धांत होते हैं उसका हम इस्तेमाल करते हैं। अगर बात करी जाए कि जो शिक्षण सूत्र या शिक्षण सिद्धांत कितने हैं, तो आप ये नहीं बोल सकते कि दस है कि बारह है कि चौदह है। ओके, लेकिन जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट टेन है हम उनको पढ़ेंगे। तो आप जो देख सकते हो जो कि निम्नलिखित हैं। कौन कौन से आपके शिक्षण सूत्र या सिद्धांत, चलिए एक एक करके बात करते हैं।
तो पहला आ जाता है नियोजन का सिद्धांत। अब ये नियोजन का सिद्धांत क्या होता है, तो शाब्दिक अर्थ में बात करी जाए तो यह एक प्रकार से पूर्व पाठिका जैसा कार्य है। कक्षा में जाने से पूर्व पाठ की तैयारी। कहने का तात्पर्य यहाँ पर यह है कि जब आपकी क्लास में जब आपका टीचर पढ़ाने के लिए जाता है तो उससे पहले यानी कि कक्षा में जाने से पहले जो शिक्षक होता है, जो टीचर होता है, वो अपना पूरा का पूरा नियोजन तैयार करके लाता है, पूरा का पूरा एक समरी तैयार करके लाता है कि वो कितनी देर पढ़ाएगा, कि जो कि टाइम टेबल बनता है कक्षा में, या फिर कैसे पढ़ाया जाए, या फिर कौन सी शिक्षण सामग्री लाया जाए, या किस प्रकार से उस शिक्षण सामग्री का उपयोग किया जाए। मतलब जो पूरा का पूरा प्लान किया जाता है ना, उसी को ही क्या कहा जाता है, नियोजन का सिद्धांत कहा जाता है। जो कि टीचर है ना, क्लास में जाने से पहले खुद प्रिपेयर होता है कि मुझे कैसे पढ़ाना है, कि किस किस को पढ़ाना है और किस विधि से पढ़ाना है। क्योंकि बच्चे जो होते हैं क्लास में वो अलग-अलग प्रकार के होते हैं, कुछ बच्चे जल्दी सीख लेते हैं और कुछ बच्चे देर से सीखते हैं। इसलिए हमें क्या करना चाहिए, टीचर को नियोजन का सिद्धांत अपनाना चाहिए। दूसरा है शिक्षण सूत्र के क्रियावन का सिद्धांत। अब ये शिक्षण सूत्र आ गया, देखो आप शिक्षण सिद्धांत के अंदर ही आपके शिक्षण सूत्र होते हैं, ओके। सिद्धांत तो आपके सारे के सारे जो थ्योरीज दिए गए हैं वो हैं, लेकिन उसके अंदर हम किन किन चीजों का इस्तेमाल करते हैं, जो हमारे फॉर्मूलेज होते हैं वो कौन कौन से, तो इंपॉर्टेंट आठ प्रकार के बारे में बात करेंगे जहां से क्वेश्चंस आपके बार बार पेपर में पूछे जाते हैं। तो पहले हम बात कर लें कि इसके शाब्दिक शब्द का अर्थ क्या होता है। तो शिक्षक का दूसरा कार्य, ध्यान रखिएगा, पहला कार्य तो मैंने आपका नियोजन बता, बता दिया, तो शिक्षक का दूसरा कार्य है कि वह शिक्षण सूत्र के क्रियावन के सिद्धांत को अपनाए। मतलब हमें किस प्रकार से पढ़ाना है, कैसे पढ़ाते हुए ले जाना है, क्योंकि हम कहाँ से पढ़ा रहे हैं, पूर्व प्राथमिक से पढ़ा रहे हैं, मतलब प्राथमिक मान सकते हो, एक से लेकर पांचवी क्लास को पढ़ा रहे हैं हम, तो वहां पर हमें किस प्रकार से हमें पढ़ाना है, किस प्रकार से हमें पूरा का पूरा नियोजन करना है, उसका जो सूत्र होता है उस सिद्धांत को आपने अपनाना चाहिए, जो कि कितने प्रकार के होते हैं, तो ये आठ प्रकार के होते हैं, जो कि कई बार क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। तो इन आठों प्रकार को मैं अच्छे से समझाते हुए चलता हूं आपको। तो पहला शिक्षण सूत्र आ जाता है आपका सरल से कठिन की ओर। अगर आपने इससे पहले कभी सीटेट या किसी टेट की तैयारी करी होगी तो कभी ना कभी ये आपने वर्ड सुने होंगे। तो सरल से कठिन की ओर कहने का तात्पर्य क्या है कि अभी आप जो पढ़ा रहे हो, आप छोटी क्लास को पढ़ा रहे हो, तो वहां पर आपको पहले क्या सिखानी चाहिए बच्चों को, सरल चीजें सिखानी चाहिए। जैसे कि हम जब छोटे थे तो शुरू शुरू में हम क्या सीखते थे, A for apple, B for boy. Directly हमें ए डबल पी एल ई तो नहीं सिखाया जाता था ना, पहले हमको ए बी सी डी सिखाई जाती थी। तो आप देख सकते हो पहले आपको एक छोटी चीज सिखाई जा रही है जो कि सरल है, और फिर आपको कठिन की तरफ ले जाया जाता है, और वही आपका सीखने सिखाने की प्रक्रिया का सही हिस्सा होता है। पहले बच्चे के अंदर इंटरेस्ट उत्पन्न करना होता है, पहले सारी चीजें अच्छी तरीके से बच्चों को ऐसे लगे कि हाँ हम सीख सकते हैं, इसलिए हम उसको क्या सिखाते हैं, पहले सरल चीजें सिखाते हैं और फिर कठिन की ओर ले जाते हैं। ओके, दूसरा आपका ज्ञात से अज्ञात की ओर। कहने का तात्पर्य यहाँ पर यह है कि बच्चे को पहले वो ज्ञान दिया जाना चाहिए जो बच्चे को खुद को पता हो, जिसे वो क्या कर सको, जो जो बिल्कुल उसका पूर्व ज्ञान के आधार पर हो। फॉर एग्जाम्पल के रूप में कि आपको मैं अगर ये बोलूं कि मल्टीप्लाई सिखाना है, तो मल्टीप्लाई सिखाने से पहले आपको क्या क्या आना चाहिए, जमा घटा आना चाहिए। तो जमा घटा क्या है, आपका पूर्व ज्ञान है, पहले आपको सिखाया जा चुका है। अब आपके लिए नया क्या है, मल्टीप्लाई, गुणा है। तो आपको पहले क्या किया जाएगा, ज्ञात, यानी कि जो आपका जमा घटा आपको आता है उस चीज पर आधार पर आपको सिखाकर फिर नए ज्ञान की तरफ ले जाया जाता है, जो कि गुना यानी कि मल्टीप्लाई जो है वो आपके लिए अज्ञात है। तो इसलिए आपको पूर्व ज्ञान के आधार पर नए ज्ञान को देना चाहिए, उसी को हम क्या कहते हैं, ज्ञात से अज्ञात की ओर। पहले हमने पिछला ज्ञान जो उसे आता था उससे कोरिलेट करते हुए हमने नए ज्ञान को उसको सिखाने की कोशिश करी है। ओके, नेक्स्ट है आपका मूर्त से अमूर्त की ओर। अब ये मूर्त से अमूर्त की ओर क्या है, तो मूर्त का मतलब वो होता है जो चीज हम देख सकते हैं, और अमूर्त का मतलब वो होता है जो हम जिस चीज को हम देख नहीं सकते। फॉर एग्जाम्पल मूर्त कोई भी व्यक्ति हो गया, कोई स्थान हो गया, कोई टेबल, कुर्सी, चेयर, बेड, बेडशीट, किताब, पुस्तक, क्लासरूम, ये सारी चीजें क्या है, मूर्त है। और अमूर्त क्या है, जैसे कि हवा, मन, आत्मा, ये सारी की सारी चीजें क्या है, अमूर्त है। तो पहले को बच्चे को हमें वो सारी चीजें सिखानी चाहिए जो स्थायी हो, ठोस हो, दिखने वाली हो वस्तु। ओके, उन चीजों का ज्ञान देना चाहिए और फिर धीरे-धीरे हमें उनको किस तरफ ले जाना चाहिए, वो सारी चीजें जिसको हम देख नहीं सकते, जो कि हमारी कल्पनाशील पर आधारित होती है। ओके, इसलिए हमें बच्चे को पहले मूर्त ज्ञान देना चाहिए और फिर अमूर्त की ओर ले जाना चाहिए। नेक्स्ट है आपका विशिष्ट से सामान्य की ओर। कई बार यहाँ पर बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि सामान्य से विशिष्ट होना चाहिए कि विशिष्ट से सामान्य होने चाहिए। तो ध्यान रखिएगा, विशिष्ट से सामान्य की ओर ले जाया जाना चाहिए। मतलब आप फॉर एग्जाम्पल के एक हाथ का उपयोग ले लो, आप एक जो हाथ होता है वो हाथ आप ऐसे इस्तेमाल करते हो आपको पता नहीं लगता, लेकिन हाथ में आप तीन क्रिया एक साथ करते हो, जैसे कि कोहनी से लेकर ऊपर के भाग को एक बार इस्तेमाल करना, कोहनी से लेकर कलाइयों तक की भाग को एक बार इस्तेमाल करना, और कलाई से लेकर आपकी जो उंगलियाँ हैं पाँचों की पाँचों, एक अंगूठा और चार उंगलियाँ हैं, उसको उपयोग करना। ये तीनों चीज एक साथ काम करते हो तो आपको ऐसा लगता है कि हमें तो आदत है, लेकिन जब छोटे बच्चे थे हम, तो छोटे बच्चे में आपने देखा होगा कोई चीज हम जल्दी से पकड़ नहीं पाते थे। क्यों? क्योंकि हमको कलाई, कल, को, कोहनी से ऊपर वाले हाथ और उंगलियों के पूरे पूरा का पूरा हमें पकड़ नहीं थी, उसका अच्छा सा ज्ञान नहीं था। उसी प्रकार से कह सकते हो कि हमें पहले कोहनी तक का ज्ञान दिया गया, फिर कलाई तक का, फिर उंगलियों का, और फिर तीनों चीज को एक साथ यानी कि सामान्य रूप में सिखाने का यानी कि इस्तेमाल करने के लिए हमें मौका दिया गया। और बच्चे के साथ भी हमें ऐसे ही करना चाहिए, पहले हमें छोटी चीज सिखानी चाहिए और फिर हमें सामान्य की ओर तरफ ले जाना चाहिए, मतलब हाथ का पूरा उपयोग करके सीखने के लिए बच्चे की मदद करनी चाहिए। ओके, इसलिए मैंने आपको कहा पहले विशेष अवसर वाले परिस्थिति का वर्णन करना चाहिए कि कोहनी कैसे इस्तेमाल करते हैं, कलाई कैसे इस्तेमाल करते हैं, और फिर बाद में पूरे हाथ का इस्तेमाल करना बच्चे को सिखाया जाना चाहिए। ओके, नेक्स्ट है आपका अनिश्चित से निश्चित की ओर। इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जा चुका है, ध्यान रखिएगा। अनिश्चित से निश्चित की ओर जाना चाहिए बच्चों को सिखाने सिखाने में, ओके। मतलब कहने का तात्पर्य ये है कि जिस विषय से संबंधित उसका ज्ञान अपूर्ण है ना, मतलब जो चीज उसको नहीं पता है ना, जो उसको कम आती है, उसको पहले हमें स्पष्ट करना है और फिर हमें किसी नए ज्ञान की तरफ उसे ले जाना है, ओके। ये नहीं है कि जो उसका ज्ञान नहीं है उसको, जो चीज जिसका उसका ज्ञान अधूरा रह गया उसको हमने छोड़ दिया और नई नई चीजें सिखाने लग गए, ओके। तो ध्यान रखिएगा, जो ज्ञान उसका अपूर्ण है, मतलब पूर्ण नहीं हुआ है, कम है या फिर अस्पष्ट है, मतलब उसको सही तरीके से उस चीज के बारे में पता नहीं है, तो पहले हम उसके बारे में उसको सही तरीके से ज्ञान देंगे और फिर किसी हम निश्चित और या स्पष्ट की ओर उसे लेके ओर जाएंगे, ओके। नेक्स्ट है आपका पूर्ण से अंश की ओर। अब ये पूर्ण से अंश की ओर एक गेस्टाल्टवादी सिद्धांत है, कई बार पूछ लिया जाता है कि निम्नलिखित में से कौन सा गेस्टाल्टवादी सिद्धांत है, तो ध्यान रखिएगा पूर्ण से अंश की ओर ले जाना एक गेस्टाल्टवादी सिद्धांत माना जाता है, जिसके जनक कौन माने जाते हैं, तो मेलवंदीमर माने जाते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रख सकते हो, पेडागोजी में वैसे मैं आपको पढ़ाऊंगा। लेकिन ये पूर्ण से अंश की ओर आखिर होता क्या है, तो ध्यान रखिएगा, पूर्ण कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि पूरा का पूरा जो चैप्टर है उसके सारांश के रूप में आपको पहले बताना, फिर छोटे छोटे बिंदुओं का फिर खुलासा करना, ओके। कहने का तात्पर्य आपका ये है कि पहले पूरा आपका हाथ का इस्तेमाल बता सकते हो कि हाथ कैसे इस्तेमाल करते हैं, लेकिन फिर बाद में आपको उसको फिंगर का, उंगलियों का, अंगूठों का, कलाइयों का, कौन सी चीजें अलग-अलग चीज रूप में कार्य करती है, उस चीज के बारे में हमें ज्ञान दे सकते हैं बच्चे को, ओके। तो ध्यान रखिएगा, पूर्ण से अंश की ओर ले जाना, जो कि एक गेस्टाल्टवादी सिद्धांत है और सही भी माना जाता है इस सिद्धांत को, ओके। नेक्स्ट पॉइंट है आपका आगमन से निगमन की ओर। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपका आगमन से निगमन की ओर। पहले तो आपको ये पता होना चाहिए था आगमन होता क्या है, तो ध्यान रखिएगा किसी भी चीज को अगर आप उदाहरण के द्वारा समझा रहे हो तो वो क्या कहलाएगा, आगमन, और किसी चीज को आप नियम के आधार पर समझा रहे हो तो वो क्या कहलाएगा आपका निगमन। यानी कि बच्चों को नियम बताने से पहले हम पहले उसको उदाहरण के रूप में समझाते हैं और फिर हम उसका नियम बताते हैं। अगर आप ऐसा करते हो तो आप आगमन से निगमन की ओर का अनुपालन कर रहे हो, जो कि बिल्कुल सही तरीका है। पहले बच्चों को आप सारी चीजों का उदाहरण से आप बिल्कुल स्पष्ट कर दीजिए और फिर उदाहरण से नियम की ओर की तरफ ले जाना चाहिए। यही सीखने सिखाने का तरीका का सबसे बेस्ट तरीका माना जाता है, ओके। और लास्ट आ जाता है आपका विश्लेषण से संश्लेषण की ओर। अब ये विश्लेषण क्या होता है और संश्लेषण क्या होता है, पहले आप इस चीज को समझ लीजिए। विश्लेषण का मैं कहने का तात्पर्य यहाँ पर यह है कि किसी विषय को टुकड़े टुकड़े में बांटकर पढ़ना, उसको कहा जाता है विश्लेषण। और संश्लेषण होता है किसी विषय के टुकड़े को आपस में धीरे धीरे जोड़कर एक दूसरे से कनेक्ट करके सीखने की बारे को संश्लेषण कहा जाता है, ओके। तो बच्चों को जो भी आप पढ़ा रहे हो किसी विषय के बारे में, तो उसको पहले टुकड़े टुकड़ों में बांटकर, जैसे कि हम पहले मैंने आपको कई बार, या स्किनर का एक सिद्धांत भी है, बच्चे को पहले छोटे-छोटे भाग को सिखाया जाता है, फिर सारे छोटे भाग को एक साथ कोरिलेट करके एक बार समझाया जाता है, ओके। और वही सीखने सिखाने की प्रक्रिया क्या है, एक सही तरीका है। तो ध्यान रखिएगा, पहले बच्चों को हम विषय को छोटे-छोटे भागों में सिखाते हैं, फिर बाद में उन सारी चीजों को एक दूसरे से कोरिलेट करते हुए समझाते हुए चलते हैं, उसी को क्या कहा जाता है, विश्लेषण से संश्लेषण की ओर कहा जाता है। तो ये आठ प्रकार के आपके शिक्षण सूत्र है जो कि पेपर में पूछे जाते हैं। डायरेक्टली आपसे पूछ लिया जाएगा कि इनमें से कौन सा शिक्षण सूत्र बच्चों के सीखने सिखाने की प्रक्रिया का हिस्सा नहीं है। तो ये ऐसे ऑप्शन दे रखे होंगे तो वो सही आंसर होंगे। अगर इसका उलट कर देगा, जैसे कि सरल से कठिन की ओर है, अगर हम इसको उलट कर दें कठिन से सरल की ओर, तो वो गलत हो जाएगा। इसी चीज को ध्यान रखिएगा, ऐसे करके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और वीडियो के एंड में मैंने आपको कुछ क्वेश्चंस भी दे रखे हैं, उन क्वेश्चंस को लगा के देखिएगा कि किस प्रकार के क्वेश्चंस आपके पेपर में पूछे जा चुके हैं, ओके। चलिए नेक्स्ट की ओर, सिद्धांत की ओर चलते हैं। थर्ड, व्यक्तिगत विभिन्नता का सिद्धांत। बहुत बार आपको मैंने बताया भी है और ये सब बच्चों को पता है इंडिविजुअल डिफरेंस क्या होता है। सब बच्चे क्या होते हैं, एक दूसरे से भिन्न होते हैं। हर दूसरे, हर बच्चे की क्या होती है, अलग-अलग मांग होती है। हमें उसी प्रकार से उनको सीखने का अवसर देना चाहिए, उसी को क्या कहा जाता है, व्यक्ति विभिन्नता कहा जाता है, ओके। चलिए शाब्दिक शब्द पढ़ लेते हैं कि भिन्न भिन्न भाषा परिवेश परिस्थिति से आए बच्चे भी अपनी भिन्नता के बावजूद पढ़ सकें, यह सिद्धांत इस बात पर बल देता है। कहने का तात्पर्य यहाँ पर यह है कि बच्चा जो होता है वो अलग-अलग भाषा परिवेश परिस्थिति से आता है। हर बच्चा क्या होता है, सीखने में कोई बच्चा तेज होगा, सीखने में कोई बच्चा कम धीरे सीखेगा। तो आप ये नहीं कह सकते कि जो तेज सीख रहा है उसको सिखाते चलो और जो नहीं सीख रहा उसको आप पीछे छोड़ दो। नहीं, हर बच्चा क्या होता है, अपने में एक विशेष होता है। सब बच्चों का ध्यान में रखते हुए हमें सभी बच्चों को सीखने सिखाने की प्रक्रिया में क्या रखना चाहिए, एक साथ लेकर चलना चाहिए, हमें किसी को भी पीछे नहीं छोड़ना चाहिए। और व्यक्तिगत विभिन्नता जो होती है वो एक अच्छा कार्य होती है। शिक्षक को एक सीखने सिखाने की प्रक्रिया में चैलेंज के रूप में उस चीज को लेना चाहिए, ओके। नेक्स्ट है आपका फोर्थ, अनुपात एवं क्रम का सिद्धांत। अभी अनुपात एवं क्रम का सिद्धांत कहने का तात्पर्य ये है कि आप जो भी चीज आप सिखाते हो ना बच्चों को, उसका एक क्रम है, उसका एक नियमबंध है। जैसे कि इस चैप्टर से पहले मैंने आपको बताया था कि भाषा क्या है, एक नियमबद्ध अवस्था है। कैसे? तो ये अब वही आपका अनुबंध एवं क्रम है। जैसे कि आप जो भी चीज बच्चों को सिखा रहे हो, सीखने सिखाने की प्रक्रिया में एक नियम होता है एल एस आर डब्ल्यू का, जिसको हिंदी में कहा जाता है कि बच्चा पहले सुनना, फिर बोलना, फिर पढ़ना और लिखना सीखता है। तो ये जो क्रम है, इसी क्रम के अनुसार हमें बच्चों को सिखाना चाहिए, ओके। तो ध्यान रखिएगा, सुनना, बोलना, पढ़ना और फिर लिखना होता है। कई बार आपसे पूछ लिया जाता है कि बच्चे को सीखने का जो अनुपात एवं जो क्रम होता है उसको सीरियल वाइज में लगाइए। तो ध्यान रखिएगा, पहले आपका सुनना लिसनिंग होता है, फिर बोलना स्पीकिंग, फिर पढ़ना रीडिंग, फिर लिखना, फिर राइटिंग होता है, ओके। कहने का आपका शाब्दिक अर्थ में यही है कि भाषा के इन कौशल को क्रम में सिखाया जाए, यह सिद्धांत इस बात पर बल देता है, जो कि मैंने आपको क्रम बताया, सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखने का। ये ऐसा अगर आप करते हो तो बच्चा आसानी से सीखता है और जल्दी से सीखता है, ओके।
नेक्स्ट सिद्धांत है आपका रुचि का सिद्धांत। अब ये क्या है? तो यह सिद्धांत कहता है कि शिक्षण रुचि पैदा करने वाला, रुचि जगाने वाला होना चाहिए। इसके लिए विभिन्न शिक्षण सूत्र या शिक्षण विधियों का प्रयोग करें। अब शिक्षण जो आपकी विधियाँ हैं वो मैं आपके नेक्स्ट चैप्टर में करवाऊँगा अच्छे तरीके से पूरी की पूरी शिक्षण विधियों के बारे में। लेकिन शिक्षण सूत्र मैंने अभी आपको आठ बताए थे, सरल से कठिन की ओर, ज्ञात से अज्ञात की ओर, मूर्त से अमूर्त की ओर लेके आठ बताए थे मैंने आपको। तो रुचि उत्पन्न करने के लिए बच्चों में क्या कर सकते हो आप, शिक्षण सूत्र और शिक्षण विधि का इस्तेमाल कर सकते हो, जिस कारण बच्चे के अंदर रुचि आए, जिस प्रकार से बच्चा सीखना चाहता है हम उसी प्रकार से हम उसे सिखाएँगे। ये नहीं बच्चे को आप पहले कठिन काम दे रहे हो, बच्चा कठिन काम देख के ही दूर हो जाएगा, उसके अंदर रुचि कैसे उत्पन्न होगी। इसलिए हमें यहाँ पर क्या, यहाँ सलाह दी जा रही है, शिक्षण सूत्र का इस्तेमाल करने का सलाह दी जा रही है, जिससे बच्चे के अंदर क्या हो, रुचि उत्पन्न हो। नेक्स्ट है आपका अनुकरण का सिद्धांत। सरल शाब्दिक बात में बात करी जाए तो बच्चे अपनों से या फिर अपने से बड़े का या फिर आदर्श का या फिर अपने अच्छे साथियों के क्रियाकलापों का अनुकरण करता है। अब अनुकरण कहने का तात्पर्य यहाँ पर यह है कि कॉपी करता है। आप इंग्लिश में समझ समझ लीजिए कि अनुकरण का मतलब होता है कॉपी करना, चाहे वो अपने बड़ों का हो या किसी आदर्श व्यक्ति का हो या किसी अच्छे अपने साथी का हो, वो जो क्रियाकलाप करता है ना, हम उसकी कॉपी करने की कोशिश करता है बच्चा। तो इस बात को ध्यान में रखते हुए शिक्षक जो होता है उसका जो अपना उच्चारण होना चाहिए वो साफ होना चाहिए और एकदम शुद्ध होना चाहिए। आपने देखा होगा एक बच्चे के लिए एक आइडल क्या होता है, उसका शिक्षक ही होता है, क्योंकि शिक्षक जिस प्रकार से वो हरकतें करता है, जिस प्रकार से वो व्यवहार करता है, बच्चा उसको अपनाकर कॉपी करने की कोशिश करता है। कई बार आपने देखा होगा छोटी क्लास में जब बच्चा पढ़कर आता है अपने स्कूल से, तो घर पर आके ना बच्चा अपनी मैडम की तरह या सर की तरह हरकतें करने लग जाता है। क्यों? क्योंकि वो अपने टीचर से क्या होता है, इन्फ्लुएंस होता है, वो बच्चा उसको देखकर अच्छा लगता है, उसको उसी की तरह बनने की वो कोशिश करता है। जो इसी कारण टीचर को यह ध्यान रखना चाहिए कि बच्चा जो होता है वो हमें कॉपी करता है, अपने बड़ों को, अपने अच्छे साथियों को, आदर्श जनकों को देखकर कॉपी करता है। इसलिए शिक्षक का एक दायित्व है कि उसका जो उच्चारण हो बिल्कुल साफ हो, एकदम शुद्ध हो। ये नहीं किसी तरीके का वो या फिर आपत्तिजनक व्यवहार करे या फिर आपत्तिजनक शब्दों का इस्तेमाल करे, जिससे क्या हो जाएगा, बच्चे क्या कर जाएँगे, वो कहीं ना कहीं उसकी उसी तरीके से वो सीखने लग जाएँगे। इसलिए हमें करना चाहिए कि जो भी उसकी बोली हो, जो भी उसका लेखन हो, क्या हो, बढ़िया हो, सुंदर हो, ताकि बच्चे उसको क्या सीख सकें, अच्छी चीजें उन चीजों से सीख सकें। ओके, नेक्स्ट है आपका क्रियाशीलता का सिद्धांत, जिसको नवचार का सिद्धांत भी कई बार बोल दिया जाता है। ओके, तो क्रियाशीलता का सिद्धांत आखिर होता क्या है? तो शाब्दिक अर्थ में कहा जाए तो बच्चों को यहाँ पर देखो, यहाँ पर ये मिसप्रिंट हो गया, इसको हटा दो। बच्चों को सहज एवं सतर्क बनाने हेतु पठन या फिर वाचन जो भी हो आपका, लेखन के साथ साथ अनेक नवनवीन कार्य, तरह तरह के अभ्यास, सतुलेख, साहित्य कार्यक्रम का आयोजन किया जाना चाहिए। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बोला था कि बच्चों को विविधता प्रकार को सिखाने के लिए भाषा के विविध रूपों का इस्तेमाल करना चाहिए। तो उसी प्रकार से ये है कि बच्चों को क्रियाशील बनाने के लिए, उन्हें सहज एवं सतर्क बनाने के लिए पठन वाचन के साथ, यानी कि जो आप पढ़ रहे हो, लिखवा रहे हो, उसके साथ साथ आप अलग प्रकार की नई नई चीजों का इस्तेमाल कर सकते हो, चाहे वो सतुलेख हो, चाहे आप साहित्य का कार्यक्रम आयोजन करवाना हो, उसमें भाग लेना हो, इस प्रकार की चीजों का इस्तेमाल करके बच्चों में क्या कर सकते हो, आप नई नई चीजों का उत्पन्न कर सकते हो, बच्चों को क्रियाशील बना सकते हो। ओके, तो हमेशा नई नई चीज आपको अपनाते रहना चाहिए बच्चों को क्रियाशील बनाने के लिए, एज ए एक्टिव बनाने के लिए या सहज सतर्क बनाने के लिए। ओके, नेक्स्ट है आपका आठवां, प्रेरणा या फिर पुनर्बलन का सिद्धांत, या फिर इसको आवर्ती या फिर अभ्यास का सिद्धांत भी कई बार बोल दिया जाता है, लेकिन प्रेरणा या पुनर्बलन का सिद्धांत ही ज्यादातर आपका पूछा जाता है, ज्यादा से ज्यादा आप अभ्यास का सिद्धांत भी पूछ लिया जाएगा। ओके, तो ये तीनों के तीनों एक ही है। मतलब क्या है, तो जिस कौशल में बच्चा अधूरा या कमजोर है उस कौशल का अभ्यास करवाया जाए, उस पर पुनर्बलन दिया जाए, जिससे उस कार्य में उसका क्या हो सके, सुधार हो सके या उसमें रुचि जागृत हो सके। कहने का तात्पर्य आपका यहाँ पर यही है कि जो भी कोई कौशल है, जो भी कोई काम हो जिसमें बच्चा अधूरा हो या फिर जिस कार्य में वो कमजोर हो, ये नहीं कि जिस कार्य में वो कमजोर है उसको हम पीछे छोड़ दें, नहीं, बच्चे को उसके प्रति हमें क्या देना चाहिए, पुनर्बलन देना चाहिए, उसको उस काम करने के लिए प्रेरित करना चाहिए, अभ्यास करवाना चाहिए, उस प्रकार का उसको अवसर दिया जाना चाहिए जिसमें क्या उस काम में बच्चे की रुचि उत्पन्न हो, बच्चे का सुधार हो और बच्चा उस कार्य को कर सके। ओके, उसी को क्या कहा जाता है, प्रेरणा एवं पुनर्बलन का सिद्धांत, जो कि स्किनर भी कहते हैं। ओके, नेक्स्ट है आपका सहानुभूतिपूर्ण का सिद्धांत। अभी सहानुभूति कहने का तात्पर्य यहाँ पर यह है कि शिक्षक का जो व्यवहार होना चाहिए वो सहानुभूति होना चाहिए, मतलब प्रेम भरा होना चाहिए। जैसे कि बच्चे को अगर कुछ समझ में नहीं आ रहा है क्लास के अंदर, तो बच्चे के अंदर इतना कॉन्फिडेंस हो कि मैं खड़ा होकर अपने टीचर से पूछूँगा तो मुझे टीचर डांटेंगे नहीं, फटकारेंगे नहीं या मुझ पर चिल्लाएँगे नहीं। आपके अंदर, टीचर के अंदर क्या होना चाहिए, उसका व्यवहार सहानुभूति होना चाहिए, हर बच्चे को साथ में लेकर चलना होना चाहिए। ये नहीं कई बार बच्चे पूछते हैं तो टीचर कहता है क्या तुम्हें कुछ समझ में नहीं आएगा, तुम बैठ जाओ आराम से, तो टीचर क्या कर देता है, उसको हड़का देता है, तो बच्चा क्या करेगा, अगली बार पूछने के लिए खड़ा ही नहीं होगा। इसलिए जो टीचर का व्यवहार होना चाहिए वो कैसा होना चाहिए, सहानुभूति होना चाहिए, बच्चे को ऊपर समझना चाहिए, उसको प्रेम भाव से सारी चीजें बतानी चाहिए, फ्रेंडली बिहेवियर होना चाहिए टीचर का। ओके, और लास्ट है आपका परिपावकता का सिद्धांत। अब ये होता क्या है, तो सरल शाब्दिक अर्थ में कि शिक्षक अपने कार्य में परिपावक हो, उसके वाचिक या फिर आपके अव्यय हो, वह सही बोले एवं प्रभावशाली बोले। अब कहने का तात्पर्य यहाँ पर यही है कि जो भी शिक्षक बोल रहा है, जो भी वो कह रहा है, वो ऐसे बोले कि बिल्कुल स्पष्ट रूप से एवं प्रभावशाली तरीके से बच्चों को समझ में आ सके। ये नहीं कि उसकी भाषा क्या अस्पष्ट हो, मतलब जो भी कार्य कर रहा हो, कई बार टीचरों से भी गलती हो जाती है, ऐसी बात नहीं कि टीचर हर बार सही हो, कई कई बार गलतियाँ हो जाती है टीचरों से भी, लेकिन उस समय टीचर को अपनी गलती एक्सेप्ट माननी भी चाहिए और सही तरीके से ज्ञान बच्चों को प्रदान करना चाहिए। वही क्या होता है, परिपक्वता का सिद्धांत कहलाता है। ओके, तो ये था आज का अपना सेकंड चैप्टर, भाषा शिक्षण के सूत्र और सिद्धांत। पूरा का पूरा थियोरेटिकल पोर्शन मैंने आपको अच्छे से करवाने की कोशिश करी है। चलिए अब यहाँ से क्वेश्चंस किस प्रकार के पूछे जाते हैं, एक बार क्वेश्चंस लगा के देखिए ताकि आपको पता चल सके किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन, भाषा शिक्षण के सूत्र एवं सिद्धांत। तो भाषा शिक्षण के सूत्र एवं सिद्धांत क्या कहलाते हैं? पहला ऑप्शन, शिक्षण को संवार कर रखते हैं, शिक्षण को समृद्ध करते हैं, शिक्षण इन्हीं के बल पर चलता है या शिक्षण के फल फूल होते हैं। तो शिक्षण सूत्र और शिक्षण सिद्धांत जो होते हैं वो सीखने सिखाने की प्रक्रिया को क्या करते हैं, अच्छा बनाते हैं, उसे और एनहेंस करते हैं। तो वो क्या करते हैं, शिक्षण को समृद्ध करते हैं। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल हम सही आंसर मानेंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, नियोजक का सिद्धांत। पहला मैंने आपको बताया था नियोजक का सिद्धांत। तो नियोजक का सिद्धांत कहता है कि या फिर कहलाता है कि पहला ऑप्शन, अपनी शिक्षण प्रक्रिया का नियोजन करो, बच्चों की सीखने की क्षमता का नियोजन करो, अपनी शिक्षण के उद्देश्यों का नियोजन करो, या फिर अपनी कक्षा के बच्चों का नियोजन करो। तो नियोजन जो सिद्धांत मैंने आपको बताया था वो क्या बोला था मैंने आपका कि टीचर जब भी पढ़ाने के लिए जाता है तो पढ़ाने से पहले अपने को क्या करता है, पूरी की पूरी क्रियावानी बनाता है कि किस प्रकार से पढ़ाना है, क्या से पढ़ाना है, वो सारी चीजों का नियोजन करता है। तो क्या करना होता है, वो अपनी शिक्षण प्रक्रिया का नियोजन करना होता है, ना कि दूसरों का। ओके, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर, मतलब टीचर अपनी शिक्षण प्रक्रिया का नियोजन करता है। ओके, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा शिक्षण सूत्र पूर्व प्राथमिक स्तर के लिए अनुकूल नहीं है? ध्यान रखिएगा, अनुकूल नहीं है वो पूछ रखा है। ओके, तो पहला है आपका अनिश्चित से निश्चित की ओर, बिल्कुल मैंने आपको बोला था अनिश्चित की ओर निश्चित की ओर ले जाना है। दूसरा अमूर्त से मूर्त की ओर, बिल्कुल गलत है आपका यही, और वही आपको चुनना था, मूर्त से अमूर्त की ओर होता है, ध्यान रखिएगा। और कई बार आपको मैंने आपको बोला ना ये उल्टा सीधा कर देते हैं, तो अनिश्चित से निश्चित की ओर तो सही था, लेकिन वो मूर्त से अमूर्त था, अमूर्त से मूर्त की ओर नहीं था। पहले हमें वो चीजें दिखानी होती है जो दिखती है, जिसका स्वरूप होता है। ओके, फिर हमें काल्पनिक चीजों के ऊपर ले जाना पड़ता है, लेकिन यहाँ उल्टा कर रखा है। ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर था, जो कि हमें नहीं चुनना था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भाषा की यात्रा नहीं होती, मतलब भाषा जो होती है वो किस अनुसार सिखाई जाती है, किस आपके सूत्र के अनुसार सिखाई जाती है? पहला, कठिन से सरल की ओर। तो पहला ही ऑप्शन आपका गलत है कि आपका ये नहीं होता, सरल से कठिन की ओर होता है, मैंने आपको पढ़ाया था सूत्र में, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका गलत था और हमें गलत ही चुनना था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, गेस्टाल्टवादी का सिद्धांत संकेत करता है। तो गेस्टाल्टवादी सिद्धांत मैंने आपको पढ़ाते समय सूत्र में बताया था कौन सा होता है। गेस्टाल्टवादी सिद्धांत था आपका पूर्ण से अंश की ओर। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर था। गेस्टाल्टवादी सिद्धांत कौन सा है इसमें? पूर्ण से अंश की ओर होता है, मतलब सारी संपूर्ण जानकारी एक बार और फिर धीरे धीरे उसका हिस्सों का अलग अलग करके उन चीजों को समझाने को क्या कहा जाता है, गेस्टाल्टवादी सिद्धांत कहा जाता है, जिसको पूर्ण से अंश की ओर कहा जाएगा। जिसके बोल सकते हो जनक कौन थे, तो मैन वंदीमर थे, आपको बताया था पढ़ाते समय। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर था। ओके, तो ये थी आपकी पूरी की पूरी थ्योरी और उससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके एग्जाम में किस प्रकार से पूछे जाते हैं, वो मैंने आपको कुछ क्वेश्चंस लाकर आपको यहाँ पर देने की कोशिश करी है। बाकी जब हम प्रैक्टिस करेंगे केवल क्वेश्चनों की तो वहां पर आपको नए नए क्वेश्चन, अलग अलग क्वेश्चन देखने को मिलते रहेंगे। ओके, तो ये थी दोस्तों आज के अपने सेकंड चैप्टर आपके bhasha shikshan ke siddhant और सूत्र के बारे में। ओके, तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। और दोस्तों कई बार बच्चे बोलते हैं कि सर आपकी वीडियोस का है ना, हमें है ना कई बार है ना नोटिफिकेशन नहीं मिलता, तो वो बच्चों कई बार है ना यूट्यूब की गलती होती है कि वो नोटिफिकेशन सेंड नहीं कर पाता। तो उसके लिए मैंने आपको टेलीग्राम ग्रुप बना रखा है जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, जिसका लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। और वो भी कई बार बच्चे बोलते हैं कि वो सर ओपन नहीं हो पाता, तो ओपन नहीं हो रहा है तो डियर आप प्ले स्टोर में जाकर टेलीग्राम डाउनलोड कर लो और वहां पर सर्च ऑप्शन में जाकर सर्च मार लो डीके गुप्ता, तो हमारे चैनल का लोगो दिख जाएगा, वहां पर जाकर ज्वाइन हो जाइए। जब भी हम यूट्यूब पे ऑनलाइन आते हैं ना तो वहां से आपको बता दिया जाएगा कि ऑनलाइन आज आ जा चुके हैं, वहां जाकर आप अपनी क्लास ले सकते हो, जिससे आपकी क्लास क्या होगी, मिस नहीं होगी। ओके, बाकी मैंने आपका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, अगर ओपन हो जाए तो ठीक है, क्योंकि कई बार वो लिंक काम नहीं करता है और टे-, टेलीग्राम ग्रुप का जो लिंक है वो प्रॉब्लम क्रिएट करता है कभी-कभी। ओके, तो आप वैसे भी जाकर सर्च मारकर आप उसमें ज्वाइन हो सकते हो। तो ये थी दोस्तों आज की हमारी सेकंड वीडियो, ऐसी हमारी कंटिन्यू चलती रहेगी एनसीईआरटी बेस पर। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए कर यार, लाइक he आपका क्या हमारे लिए मोटिवेशन, और साथ ही साथ में अपने दोस्तों के साथ जरूर, जरूर शेयर कीजिएगा। ओके, और साथ ही साथ में अगर आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ में जो बेल आइकन होगा उसको भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।